किसान बहिए नमस्कार आज यहां पर एक पन्ना जिले में गाउं पड़ता है गंज है ना वहां पर आये हुए हैं और हमारे सामने एक हमारे मित्र हैं मिस्टर ब्रजवासी चोरसिया जी अपने बारें बताएंगे सर आपको सुबनाम ब्रजवासी चोरसिया अच्छा तो सर क्या करते हैं और इसमें करते हैं झाल आपने चना लगाया हुए इस तो सरी आपने लगाया हुआ जो काफी बढ़ी अफसल दिख रही है इसमें और सर इसको ये बताएं कि मल्टिप्लार आपने डाला तो कैसे डाला और कितनी बार छाव रहे हैं वरने मुझे को सजेस्ट किया कि आप मल्टिप्लायर डाल के खिदी करिए जी और मैं उनकी बात मानकर इसे मेरा चना तब भो गया था और काफी बड़ा भी हो गया था जी सबसे पहली बार मैंने इसको इंसेक्टी सैट के साथ में जी मल्टिप्लायर एक तंकी में 15 ग्राम इसमें दुबारा भी डलवाया और अभी पांच चार दिन पहले भी और इस तरह से मैंने तीन बार करवाया है मल्टिप्लायर का पर लास्ट बार जो मैंने करा है उसमर इस प्लस और आल क्लियर जी यह तीनों चीज मिला कि जी इसके साथ मैंने अपने चने की खेद में जी आल क्लियर मैंने डाला था पांच एमेल आप देख रहे हैं दोस्तों यह जो कलर है आप देखिए अना एकदम डार्क ग्रीन है और यह देखिए उसमें फोलों की संख्या जबर्दस है है ना और इसमें किसी प्रकार का कोई भी इसमें अभी यह नहीं लगता कि और कुछ एकदम जबर्दस देख रहा है तो सर यह बताएं कि और जो किसान भाई है उनको क्या संदेश देना चाहेंगे मल्टिप्लायर के संबंद में जहां तक मेरा अनभौ इस मल्टिप्लायर के संबंद में है जो मैंने अपने खेत में प्रयोग किया है मुझे ऐसा लगता है कि इससे बढ़िया प्रोड़क्ट साइद अभी तक मुझे नहीं देखने के मला है जोगी पहले भी मौशारी प्रोड़क्ट डालता रहा हूं जी मैंने अपने एक जगह अरहर की खेत भी कर रहा हूं जी उस पर भी मैंने डाला है और गेहों की खेत में भी डाला है अच्छा वहां पर कैसा रिजल्ड सर जबर जस्त जैसा आप देख रहे हैं चने पर जी उसी तरह से मेरे अरहर और गेहों के खेत में भी है अच्छा और मैं चाहूंगा कि यह हर जगह इसका प्रयोग किया जाए जी ताकि यह जो केमिकल फटिलाइजर से उससे मुक्ती मिले और हमार जो देश है वह जहर मुक्त खेती वाला देश बन जाए बहुत बढ़ी असर धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद अधन्यवाद